जिहार में नई सरकार और बुख्यमेंतरी तेश कुमार जैसे दागी, बागी और अपराधी के बीच फस गए हैं। दागी कानून मंतरी कार्थ के सिंग को हटाने की मांग जोर पकड रही है लेकिन से पहले राजानी पतना में बाट दात हो गई है। पतना में कोचिंग से लोट रही, छात्रा को अपराधियों ने बूली मार कर खायल कर दिया, सवाल ये कि खानून विरस्ता पर घिरे, सियम खानून मंतरी की शुट्टी करेंगे या नहीं करेंगे। उधर मंतरी नहीं बनाने से नाराज बीमा भारती, मंतरी लेसी सिंग के बहाने बढ़ा कुटी है। इस सिर मुणवाते ही ओले पढ़ने वाले हालात होते, दिख रहे हैं सरकार के शपत ग्रहन के साथ ही दाखियों की फाइले खुलने लगी है। आशंकाई थी, अंदेशा था, सवाल था कि आरजेडी के साथ नितिश की नई पारी कितनी और कब तक दागमुक्त रह पाएगी। जवाब सामने आने में ज्यादा वक्त नहीं लगा। अहिली करने में जरा भी देर नहीं की। एक बिहार, बिहारी होने के नाते मुझे बहुत शर्मा रही है। अपने सरेंडर के डेट के पहले कोट में जाकर स्टेक कराया होता। ठीक आप पर वान निकला आप कोट गए और आपने कोट ने कहा कि कोई भी कोर्सिव एक्सन मत लीजे। तो ऐसा तो कोट नहीं हुआ है, तो वारंट है कि नहीं है, बता दें, यह वारंट है कि नहीं है, यह फरजी काग़े जेकि आप सारी चैनल इसको दिखा रहे है। इसलिए नितिज जिया बैसे लोगों को रोक नहीं पाएंगे। कार्तिके सिंग को आदालत में थोड़ी महलत मिल गई है, आदालत ने सरेंडर करने की मियाद बढ़ा दी है, लेकिन नितिज सरकार की पारी बास्तिसी प्रकरण से लड़ खड़ा गई। आरोपी मंतरी के लिए सवालों का सामना करना मुश्किल हो गया। खुद नितिज कुमार के लिए कार्तिके सिंग को डिफेंड करना मुश्किल हो गया। सवालों से वो किनारे करते दिखे। देर शाम लालू यादव से मुलाकात की लालू दिली से पटना पहुँचे थे। कार्तिके सिंग का सवाल लालू के सामने भी उठा। लालू ने जवाब अपने अंदाज में दिया। लालू अब फिर से नितिश के साथ हैं और कार्तिके सिंग आरजेडी के कोटे से ही मंत्री हैं। इसलिए कार्तिके सिंग की गुथी इस वक्तनीती सरकार के गले की सबसे बड़ी फास है क्योंकि कार्तिके सिंग को बहुबली अनंत सिंग का आशिरवाद हासिल है। अब नितिश कह रहे हैं कि उन्हें कुछ भी नहीं मालूम लेकिन एतनी बात कहकर वो अपनी जिम्मेदारी से पल्ला नहीं जाड़ सकते। अब तो पूरे देश को नितिश के कानून मंत्री की कुण्डली की जानकारी मिल गई है। पहले ना सही अभी कारवाई कर लें। नितिश कुमार अपनी गलती दुरुस्त कर लें। रोहित कुमार के साथ सुजिज्जा पटना आस तक।